देखिए क्वेश्चन दे रखा है ratio of present age of Manoj and Waseem is three ratio eleven Waseem is twelve years younger than Rehana मतलब रेहाना से बारह साल छोटा है। Seven years hence Rehana will be eighty five years old सात साल बाद रेहाना एट्टी फाइव ईयर्स की है। What will be the present age of Manoj father यानी कि हमें निकालना क्या है? मनोज के जो फादर है, उसकी एज निकालनी है प्रेजेंट एज जो कि मनोज से 25 इयर्स ओल्डर ओल्डर मतलब बड़ा 25 इयर्स बड़ा है तो इस क्वेश्चन में अगर मनोज की एज पता चल गई तो उसके फादर की एज पता चल जाएगी। अब देखो हमें यूज़ क्या करना है, जो दिया हुआ है उसी से हम यूज़ करेंगे। एक कंडीशन दी हुई है, देखो इसमें मनोज की एज हम थ्री एक्स ले लेते हैं और वसीम की इलेवन एक्स जो कि रेशियो दे रखा था। अब देखिए हमें निकालना, हमारा टारगेट क्या है कि मनोज की एज पता चलना चाहिए। वो किससे निकलेगी, वो इस कंडीशन को ध्यान से देखो जो बीच वाला दिया गया है। वसीम 12 साल छोटा है रेहाना से, लेकिन रेहाना सात साल बाद कितने की होगी? 85 की। अगर वो सात साल बाद 85 की है तो प्रेजेंट एज क्या होगी उसकी? ठीक है, ये पता प्रेजेंट एज उसकी कितनी हो जाएगी? 85 माइनस सात, क्योंकि सात साल बाद वो 85 की है तो आज कितने की होगी? 78 की। दूसरा, अब देखो वसीम की एज निकल के आ गई, ठीक है, क्योंकि जो वसीम है वो 12 साल छोटा है, ठीक है, सीधा सा है, रेहाना से 12 साल छोटा है मतलब छियासठ साल का है। और वसीम की एज हमने क्या मानी थी? ग्यारह एक्स, मतलब कि ग्यारह एक्स बराबर अगर छियासठ कर दे, क्योंकि ये दोनों बराबर हैं, क्योंकि ये वसीम की एज आई है, एज भी ग्यारह एक्स है, तो एक्स की वैल्यू निकाल लो यहाँ से सिक्स, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू सिक्स आ गई तो मनोज की वैल्यू इजीली निकाल सकते हैं, क्या? थ्री मल्टीप्लाई सिक्स कितनी आ जाएगी? एटीन। और अब हमें जो क्वेश्चन में चाहिए था वो मिल गया। मनोज की अठारह है तो उसके फादर उससे पच्चीस साल बड़ा है, कितनी एज हो गई उसकी? एज हो गई forty three, option number B answer. तो ऐसे कोई भी क्वेश्चन है ध्यान से पढ़ो, किस कंडीशन का यूज कर सकते हैं और आराम से कर सकती हो।